हाई दोस्तों एक बाफीर स्वागत है भाईयों का चैनल रेक्शन बाबा में मेरे नाम है राम और आज में जो रेक्शन करने वालों वीडियो का टाइटल है अल्ला पर तवक्कुल थैजिनियर मुहमद अली मिर्जा तवक्कुल का मुझे मतलब नहीं पता सायद अब मुझे पताच चलेगा यह वीडियो देख्कार पर अल्ला आपकुल मतलब साय विष्वास हो सकता है इसका मनलब या कुछ और हो सकता है आईयोग को किलियर हो आगे वीडियो में और मैं भी जाना चाहता हूं उस वर्ड का मीन क्या है और अल्ला के बारे में जिक्र है तो बहुत अच्छा वीडियो जाने वाला है यह ओविएसली इंज इस पर स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो आयोग आप प्यार देंगे मुझे पता है आप सपोर्ट करेंगे जरूर पसंद आए तो लाइक जरूर करना कॉमेंट करना और सब्सक्राइब करना चैनल को अगर आप फर्स्टाइम चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो तो आज क ये रेक्शन में स्टार्ट कर लेता हूं बिना किसी देरी के लेट्स प्ले गाईज और जब इसान को कोई तकलीफ पहुचती है तो वो अपने रब को पुकारता है बड़े रुजू के साथ बड़े लंबे हाथ उठा के अल्ला की तरह मतवज्य होता है तो वो ऐसा भूल जाता है जैसा कि उसने कभी हमें फुकार ही नहीं था यही होता है या दुनिया में लोग अल्ला को फुकारते हैं अल्ला तरह मसीबत परेशानी हल कर देता है उसके बाद वो या तो और हस्जियों की तरफ उस तकलीफ के दूर करने को मनसूब करना शुरू करते थे या वो कहते हैं जी मैं दी तो प्लैनिंग ही बड़ी चाहिशी देखो ना मैं उस टाम बड़ा मनुस समझ आगी सी क्या होड़ा है तरह मैं कर ले असके लिए नहीं नहीं मर्दी समझ आ जाए अल्ला के सामने तो इतने फैक्टर्स हैं किसी बी नहीं वो aneख़ वघ्वीं पलनिम की और जाय तरह मैं आपने इरादों के टोटने से अपने रभ को पहचाना है या अन्हीं मैं पूरा इरादा कर लेता हूँ सारे की सारे सरक्मस्टांसी लोज मैं जा परयू नहीं बिए और पता ही नहीं चलता कि ये क्या हो गया ऐसा हो जाता है मेरे भाइयों और यही चीज़ें बिसीकली अल्लह ताला अपना आप इनसान को दिखाता है कि कोई शख्स ल्लह ताला से कभी भी अजाद नहीं हो से है रहता कि आप देखंगे लिए इन्शालला के साथ कहना है को पाक निकला नहीं वे चूँगा क्यों निकलाती है इनसान कभी अजाद नहीं होता अल्ला से उसकी तकदीर से कभी अजाद नहीं होता है इसलिए लहां अर्सा दरास से हम अपनी पूरी आफट करके उसके बात अल्ला पर ही तवक्कुर रखते हैं और मैं यह जितना अपने resources को manage करने में वहम हूँ ना इस से ज़्यादा मैं अर्सा दरासे Allah के बारे में वहम हूँ यह जब कुछ मैं सब कुछ कर लेता हूँ ना और मुझे सबसेड़ا जिस चीज़ की tension होती है ना वो अल्ला की होती है कि Allah तो अल्ला को whoever आटना डाल दे अल्ला की तरफ मतवज्जे रहतो हर मामले में और इसका मैंने फिर पॉजिटिव रिजल्ट देखा है कि मेरे बिगडे हुए काम जिसमें मैंने कैई चीज़ें ओवर लूकी भी होती है वो फिर अल्ला ने समाली होती है वो खुद रिजाल होनी शुरू हो जाती है पता ही नहीं चलता है कि कहां कहां से अल्ला मामलात को सीधा करते है वो मैं यत्तकि लाह यजळल्लहु मखरचा वयर्जगु मिन हैतु ला यहतसिब ये कुरान की आयत है सुरह अल्ला की जो कोई अल्ला पर तक्वा एक्तियार करेगा हम उसको वहां से रिस्क देंगे कि उसे गुमान भी नहीं होगा इनल्लाह बालिगु अम्री अल्ला ताल्ला अपने कामों को पूरा करके रहता है अल्ला ने जो अरादा कर ली है जिस काम को बलूगत तक लेके जाने का वो उसने कर देंगे लेकिन गद जाल्लाह लिकुली शें गद्रा लेकिन हर चीज़ के लिए ल्ला ने एक अंदाजा मुकरूर कर रका है यानि जब वो वक्त आएगा ना तब ही वो मामलात हो उससे पहले नहीं हो सकते है आप जितना मज़ी टिल लगा लें जिस चीज़ का जो वक्त है वो उसी वक्त पे होगा तो अल्ला तरह हमाता है कि ये जब हम इनको अता कर देते हैं फिर ये फोरान अल्ला को भूलाते है वो मैं अगले दिन वो कास्म अली शाह साब की एक वीडियो देख रहा था वो मैं बड़ी अच्छी बात की वास्म अली वास्म साब के होाले से वो कह रहे थे कि वो बता रहे थे कि अल्ला की तरफ आपकी तवज्ज़ और तवक्ब का लेवल क्या होना चाहिए एक तो वो तवक्ब है जो हमें वाइजीन की तकरीरों में नज़र आता है उनकी किताबों में नज़र आता है प्रैक्टिकली वो एक परसंट अल्ला पे तवक्ब नहीं करने वाले होते अगर अल्ला पे तवक्ब हो तो तो वो अपने चाने वालों मुरीदीन से चंदे कटे न कर रहे हो और एक एक चीज की टेंशन कर रहे हैं। आदमी होते हैं वो मेरे एक दोस्त है ये वाक्य आपने याद रहे हैं मैं दौबरहां को कासम बली शाहाँ सावालबाद में विस्टाराँ पेर्टे वो प्रूराइज में पड़ते थे तो वहां पे काफी वह उर्थ वगेरा लगता था बड़े दूरद्राद से लोग आते तो कहते हैं कि वो जब जिन दिनों में उर्स होता था था न तो वो पुलिस को बार बार फून कर रहे हैं कि जनाब ए एस्क्योर्टी ता बड़ा ख्याल लखना है लोगां दीजी यह लोग आदने ने पिशली बार भी आया है हो गया सी है कियो है जेब काट की थी मैंन देखा कि पीर खाने पर या को उर्स पे लोग जा रहे हो लोग उनको वहाँ पर मार रहे हो कि यहां विदर क्या करने आया है वो तो प्चारे बड़े कमजोर लोग हैं जो उर्सों के खिलाफ हैं ना उनके पास यह कैपेपिलिटी के हो मारे बारने वाले तो दूसरी पार्टी है तो कहता है मैंने उसको का या तुम इतनी टेंशन को लेते हो मतलब जो आ रहा है उसको कहतना है या लग बंदों यह न थी जेबा काट यह इंगे थे सानू के यह इंगे थे आगे ये उसने खुद बोल के का उसने का हमारे मुरीदीन की अगर जेबें काट गई तो ये हमें क्या देंगे तो हमें इनकी जेबों की जादा फिकर होती है और मुरीदीन इस लिए से जा रहे हैं कि पीर साथ जो है ना वो ही हमारी इफादत करने वाले है और पीर साथ आप की जेब की इफादत के लिए खुद पुलिस के मुटा आ जाए आप अंदादा कर ले और वो कास्व अली शाह साथ कहने लगे कि वो वास्व अली वास्व साथ एक मजलिस में फर्मा रहे थे के लाह के बंदों में और दुन्यादारों में क्या फर्क होता है वो कहते हैं लाह के बंदें जो होते हैं ना उनको कोई अगर प्थर भी मार देता है ना आके आपको जो मखलूग की तरफ से तक्लीव भी पहुंछते है ना उसका फाइल है की Kiwi अलए है क्योंके जो हजारों तकलिफ के दरम्यान हर्डल बना हुई है उसी ने जाना दिएने के चलो एक चूंडी, इनूम वर्ड ली जाए क्योंके हजारों तकलिफ हैं तो उसने अलबी किस तरहां बिस्त्रों से गरते हैं जाके कभी कहीं गरते हैं सिढ़ेंव से नीचे गर जाते हैं कहीं जाके लगते हैं कभी कुछ तूट जाता है इदर आख करिए बना करता है ओए शुकर आजी बाद नेड़ी नेड़ी बच आ Allah दो बचिए हो जब हम तकलीव दूर कर दे ते हैं यह तो कोई कहा ते थिता है कोई कुछ कहा देता है को एक मुझा लतीफ़ा याद आ गया वो एक मंदा जो है वो समंदरी तुफान में फस जाता है और जब वो डूबने लगता है तो कहता है या लध मैं नो बचा ले मैं देख देंगा तेरे नादी ठीक है जी तो अलाद आग बचा लेता है तो ओ फिर कनारे आग का लेता है जी वो तो फिर जाहरे उसने मुकर ही जाना होता है जो अलाद आगाता है कि जब हम इनकी तकलीफ दूर करते हैं पिर ये भूल जाते हैं हमें तो किनारे पे पहुंच के एंदा है केड़ी देग कुछ देख शेख नहीं हो तो फिर एक और हच्चकॉला उसको आता है तो फिर वो समुन तरम कहा दा है नहीं यह आला मैं पोज़ जाता है मिठी के लोड़ी ठीक है केड़ी देग तुम रागा नहीं था वज़ाला लिल्लाही अंदादा और अल्ला के मकावले पे और हस्तियां खड़ी कर देते हैं कि यह इनों ने की है बच्चा आल्ला ने दिया होता है और कहते हैं नहीं वो उनकी वज़ा से हुआ है लियु दिल अन सबीली ताके बहका दें ल्ला की रासे हकीकत बा हलाके ल्ला दे रहा होता है लेकिन शेतान जो है वो एंड टाइम पर ऐसा वसवसा डालता है कि इनसान और हस्तियों की तरफी से मनसूब करना शूरू करते हैं हमने तो कई ऐसे देखे हैं जो लोगों को बच्चे दे रहे हैं लेकिन खुद बे उलाद होते हैं उनको के अखरी रुकू पढ़ लें ला दरमाता है ल्ला जिसे देता है बेटे देता है जिसे चाहता है बेटियां देता है जिसे चाहता है दोनों देता है और जिसे चाहता है महरूम रखता है नभी लेसलाम की सिर्फ एक बीवी है जिससे उलाद है स्यदा खतीजा से या एक मारिय عقبتیہ سے سیدنا عبرہیم علیہ السلام پیدا ہوئے وہ بھی فوت ہوگئے باقی آپ کی ساری بیویاں بے اولاد ہیں کیا نبی کی بیویوں کے خواہش نہیں تھی کہ ان کے اولاد ہو اللہ کی مرضی ہے سیدہ عائشہ مابوب ترین بیوی ہے جوانی کی عمر میں بیوہ ہوئی ہیں کوئی اولاد نہیں ہے اللہ ان کو ایک بچے ہی دے دیتا کہ حضور کے بعد انہوں نے سنتالیس سال تک زندہ رہنا تھا کہ چلو ان کی ایک دل جوئی کا معاملہ ہو جاتا کہ اٹھارہ سال کی عمر میں بیوہ ہو گئی ہیں ایک بچی بچہ ہوتا تو ان کی زندگی بھی اس کے سارے گزر جاتی نہیں یہ اللہ کے فیصلے ہیں قل تمتع بکفری کا قلیلہ اللہ کا اس پہ غزب دیکھیں اللہ فرماتا ہے نبی ان سے فرمائیے کہ یہ جو تم کفر کر رہے ہو نا اور یہ جو لطف اٹھا رہے ہو ہماری دیمتوں سے کہ تمہیں ہم کوئی نعمت دیتے ہیں تو تم اور ہستیوں کی طرح منصوب کرتے ہو اٹھا لو تھوڑی دیر کے لیے دنیا کی زندگی میں انکم ان اصحاب نار پھر تو تم مرنے کے بعد دوستیوں میں ہی شامل ہوگا انسان یہ سنگلر کے سیگے سے نا ایز ای ڈاکٹرین یہ لفظ استعمال ہو رہا ہے کہ تم اٹھا لے جو کچھ تم نے نبا اٹھانا ہے دنیا کی زندگی میں تم منصوب کر لے مخلوق کی طرف پھر تم نے مر کے نا ہمارے پاس جب آنا ہے تو آگ ہی تیرا مقدر ہوگی سب ایک ہے اللہ بھگوان سب ایک ہے سب کا اپنا اپنا دھرم الگ الگ ہو گئے تو سب کی الگ الگ بھگوان ہو گئے سب کی الگ الگ اللہ ہو گئے یہ سب چیز ہے پر لوگ پہلے کچھ بولتے ہیں بات میں کچھ بولتے ہیں پیچھے کی چیزیں بھول جاتے ہیں پھر بھگوان اللہ ان کو یاد دلاتا ہے کہ بھائی یہ سب جو تُو کر رہا ہے نا یہ میرے ہی ہے کیونکہ اگر میں چاہو گا تو وہ ہی ہوگا ہے یہ سچ بات ہے گئے ملے آپ لوگ کتنا بھی وہ کل لو کیونکہ بہت سارے لوگیں کچھ بھی مانگتے ہیں پیدا ان سے ان کو وہ مل جائے جیسے کسی نے شہرد دولت کار ڈھاڑی بنگلا اچھی بی بھی کچھ بھی مانگا ہے وہ اس کو مل جاتا ہے اوپر والے کے رحم سے اوپر والے کی کرپاس سے تو پھر وہ باتوں اس کو بھولی جاتا ہے لیکن پھر وہ چیزیں دیرے دیرے ڈیسمنٹل ہوتی ہیں خراب ہوتی ہیں پہلے تو جب وہ کرجہ لینے کے لیے آتا ہے پہلے ہاتھ پہر سب کو جوڑ دیتا ہے نہ چلے گا آپ کے آگے لیکن دیتے ہی پھر وہ بھول جائے گا پھر اس کو سمجھ ہی گئے ہوں گے آپ لوگ کیا ہی ہوتا ہے پھر آگے یہ سب ہے گائز سکر ہمیشہ کرنا چاہیے ان کا کیونکہ ان کی اوپر والے کی کرپاس سب چیز چل رہی ہے آئی ہوپ آپ کو یہ کونسپٹ مجھے بہت اچھا لگا آئی ہوپ آپ کو بھی اچھا لگا ویڈیو اچھی لگیا تو سیئر کریں دوستوں کے ساتھ لائک کریں اور سبسکرائب کریں چینل پہ تاکہ آپ کوئی بھی ویڈیو مس نہ کر پائیں بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں آج کا ریکشن میں یہ انٹ کرتا ہوں ملتے ہیں نیکسٹ اور ریکشن میں تب تک رہے تھے بائی بائی گائز چینل پہ